Hey cutie pies, welcome back. तो जैसा कि इसके पहले वाले एपिसोड में हमने देखा था कि चेंग जो वो बहुत ज़्यादा ड्रंक कंडीशन में है, तो गुहा उसे अपने घर लेकर के जाता है जुआन से लड़ झगड़ करके। अब चेंग उसे जाने नहीं दे रही थी तो वो उसे किसे कर लेता है। अगली सुबह जब चेंग की नींद खुलती है तो वो देखती है कि वो गुहा से इतना चिपक चिपक करके क्यों सो रही है, उसे कल रात का तो कुछ खास याद नहीं था। फिर जब वो देखती है कि ये सोते हुए कितना क्यूट लगता है, जैसे ही वो उसके फेस को टच करने वाली थी गुहा जग जाता है। गुहा जब जगता है तो वो खुद ही चेंग को हक करने लगता है और उसे छेड़ने के लिए बोलता है कि कल तो तुम बड़ा मुझे जाने नहीं दे रही थी, आज कहाँ जा रही हो। अब बेचारी चेंग पूरा एम्बेरस हो जाती है और बोलती है कि मैंने कुछ नहीं किया है, ठीक है, तुम मुझे यहाँ लेकर के आए हो और तुम मुझसे चिपक चिपक करके सोए थे। गुहा कहता है अच्छा जरा बेड का कॉर्नर तो देखो, कौन उतना स्पेस छोड़ करके इधर आया है। अब बेचारी चेंग क्या ही बोले। वो उसे बताता है कि एक्चुअल में कल ना तुम बहुत ज़्यादा ड्रंक थी और कल तुम मुझे जाने ही नहीं दे रही थी, अपनी मॉम को तुम मिस कर रही थी और तुम मुझे ज़बरदस्ती हक करके सोई और सोना, मुझे ब्लेम मत लगाना। लेकिन चेंग को इस बात पे भरोसा ही नहीं हो रहा था, उसे कल रात का ये चीज़ याद भी नहीं था। गुहा जब अपने रूम में कपड़े चेंज करने लगता है तो चेंग से बोलता है फिर से देखना चाहती हो तो देख सकती हो। <laughs> वो वहाँ से अनकंफर्टेबल होकर के खिसक लेती है। ओहो, लौंडे की कोई खुशी तो देखे, परेशान करना तो कोई इससे सीखे। जब वो अपने ऑफिस जाता है तो कुछ ज़्यादा ही स्माइली मूड में था, इतना मुस्की मार के चल रहा था ना कि सारे इसके ऑफिस वाले गॉसिप करने लगते हैं कि लगता है ना कि हमारे बॉस ना ये प्यार मोहब्बत के चक्कर में पड़ गए, इनका शकल तो देखो, इतना ज़्यादा स्माइल करते तो मैंने कभी नहीं देखा। वहाँ पर ना गुहा का मैनेजर भी था, वो सबको कहता है बकवास तुम लोग मत करो, लेकिन वो तो खुद ही इंटरेस्टेड था जानने में कि उसके और चेंग के बीच में चल क्या रहा है। वो जाता है उससे ऑफिस में बात करने के लिए तो गुहा कहता है सुनो, कुछ और कंपनीज को ढूंढो जो कि चेंग की कंपनी में ना इन्वेस्ट करने के लिए रेडी हो। चेंग की कंपनी भी फ़िलहाल छोटी थी, इसीलिए बहुत सारी कंपनीज इन्वेस्ट करने के लिए रेडी नहीं हो रही थी ना। तो वो अपने मैनेजर से बोलता है। अब उसका मैनेजर लग जाता है काम पे, वो बहुत सारी कंपनीज को कॉल करता है, लेकिन कोई इसके लिए ज़्यादा इन्वेस्ट करने के लिए उसमें रेडी ही नहीं हो रहा था। अब भाई बंदी को इम्प्रेस करना है तो हेल्प तो करना पड़ेगा, लेकिन बेचारे गुहा को दूर दूर तक कोई और एक्स्ट्रा हेल्प नज़र नहीं आ रहा था। जब वो चेंग को सरप्राइज़ देने के लिए घर जाता है तो देखता है कि उसने उसके लिए फ्रूट्स कट करके कुछ नोट लिख करके रखा है। वो उसे देख करके पूरा खुश हो जाता है कि इतने प्यार से उसने फ्रूट कट करके रखा हुआ है। वो फ्रूट्स खाता है, नोट्स पढ़ता है। इसके बाद जो उसके लिए उसने गिफ्ट लेकर के आया था, एक क्यूट सा डॉगी का टॉय था, वो उसे निकाल करके देख करके सोच रहा था कल रात के बारे में और कुछ ज़्यादा ही मन ही मन खुश हो रहा था। वो ये प्लान बनाया था कि वो उसे जल्दी ही प्रपोज़ करेगा। उसके बारे में सोचते सोचते अचानक से घर का बेल बजता है तो उसे लगता है कि मे बी चेंग होगी। वो जा कर के देखता है तो चेंग नहीं, वो लड़की रिम थी। वो फिर से आ गई थी इसका दिमाग ख़राब करने के लिए। वो आते ही इसमें चिपकने लगती है, इसमें हक बक करने लगती है। गुहा उसको अलग करता है। वो जब घर के अंदर जाती है तो देखती है कि वहाँ पर एक क्यूट सा टॉय रखा हुआ है। वो उसे देख करके समझ जाती है कि गुहा किसी न किसी लड़की के चक्कर में तो पड़ ही गया है, तभी ये सारी क्यूट क्यूट सी चीज़ें बाई करके लेके आ रहा है। वो उसे पूछने का कोशिश भी करती है लेकिन गुहा उसे कुछ बताता नहीं है। उसे तो चेंग पर ही डाउट हो रहा था। वो उसे पूछती है कि तुम्हारा चेंग के साथ चक्कर चल रहा है ना। गुहा कहता है तुम्हें उससे क्या मतलब है, तुम जिस काम से आए हो वो करो और जाओ ना। तो रिम उसे कुछ ज़्यादा ही इमोशनल होकर के बोलती है कि हमारी कंपनीज को तुम्हारी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है ना, इसीलिए मेरे डैड मुझे भेजे हैं तुमसे बात करने के लिए। लेकिन उसके अंदर मनी मन ना कुछ और चल रहा था। वो गुहा को अलग तरीके से परेशान करने के चक्कर में थी। गुहा जब उसका ये बात नहीं सुनता है तो वो वहाँ से गुस्सा करके जाने लगती है। वो समझ जाती है कि यहाँ पर इस तरीके से ना अब दाल नहीं गलने वाली है। कहानी में विलन ना हो तो मज़ा नहीं आएगा ना। तो रिम कुछ ना कुछ तो गुहा और चेंग को लेकर के इन दोनों को एक्सपोज करने का प्लान बना रही थी। और वो क्या प्लान बना रही थी वो हम लोग नेक्स्ट पार्ट में जानेंगे। अभी हम लोग इसी पार्ट को कंटिन्यू करते हैं। तो अगले दिन जब गुहा चेंग का वेट करते रह जाता है, चेंग नहीं आती है, वो बेसब्री से फ़ोन का वेट कर रहा था। अच्छा होता है ना, जब किसी के मैसेज या कॉल का वेट करो वो आता नहीं है, किसी और का आता है तो बहुत गुस्सा आता है। बेचारे गुहा के साथ भी यहाँ पर वही हो रहा था। वो वेट कर रहा था चेंग के कॉल आने का, लेकिन उसके बदले उसके मैनेजर का कॉल आता है और वो बताता है कि एक्चुअल में चेंग की तबीयत ख़राब है, इसीलिए आज वो काम पर नहीं आ रही है। अब ये सुनने के बाद गुहा फटाक से निकलता है चेंग के घर उससे मिलने के लिए। चेंग उसे देख करके तो शॉक्ड हो जाती है कि वो यहाँ पर क्या कर रहा है। वो उसके रूम में एंटर करता है और उसे गोद में उठा करके लेकर के जाता है, उसके बेड पर बैठाता है। वो उसे पूछता है क्या हुआ, तो चेंग कहती है एक्चुअल में मुझे थोड़ा सा फीवर हो गया, कल बहुत ज़्यादा ड्रिंक वगैरह कर लिया था ना, इसीलिए। वो उसे बोलता है कि यार तुम्हारी तबीयत ख़राब थी तो मुझे बता तो देना चाहिए था ना। चेंग कहती है तुम बॉस हो मेरे, मैं तुम्हें ये सारी चीज़ें क्यों बताऊंगी, और वैसे भी मैंने लीव ले लिया था। अब तो गुहा से रहा नहीं जा रहा था। वो उसे कहता है कि ऐसा है ना कि मुझे तुमसे हो गया है प्यार और मुझे नहीं लगता है कि अब मैं तुम्हारे बिना रह पाऊँगा, तो मैं चाहता हूँ तुम्हारे साथ रिलेशनशिप में आने। अब से हम दोनों रिलेशनशिप में हैं और मैं हमेशा से तुम्हारा ख्याल रखूँगा और तुम आज से मुझे मिस्टर गू नहीं बुलाओगे, तुम मुझे प्यार से बुलाओगे। चेंग को भी इस चीज़ में कोई प्रॉब्लम नहीं था, वो भी उसे मन ही मन पसंद करने लगी थी, इसीलिए वो भी उसके इस रिलेशनशिप वाले प्रपोजल को हाँ कह देती है। फिर वो उसे प्यार से किस करता है। अब भाई बंदा रिलेशनशिप में है तो अपनी बंदी का ख्याल तो रखेगा। चेंग जब उठती है तो दोनों फ़ोन से कनेक्टेड थे और वो हर बात का मैसेज उसे किया करता था और हर चीज़ पूछा करता था। जब चेंग खाने के लिए फ्रिज खोलती है तो देखती है कि गुहा एक अच्छे बॉयफ्रेंड की तरह उसके लिए बहुत सारी टेस्टी टेस्टी चीज़ें खाने के लिए रख के गया है। अब भाई उसकी बंदी जब बीमार है तो उसका ख्याल तो रखेगा ही ना। सच में बॉयफ्रेंड जब केयरिंग होते हैं ना तो वो ज़्यादा बेटर होता है।
वो उसके लिए हर रोज़ नए नए फ्रूट्स, खाने की चीज़ें वहाँ पे बना के रखा करता था ताकि वो जल्दी से खा करके रिकवर हो जाए। ऐसे ही कुछ दिनों तक चलता है। गुहा हर रोज़ आता, उसके लिए खाना वाना रख के चले जाता। फाइनली कुछ दिनों बाद चेंग पूरी तरीके से ठीक हो जाती है तो फिर वो उससे मिलने के लिए उसके घर जाती है। वो लोग प्लूटो को लेकर के बाहर वॉक कर रहे थे। रास्ते में चेंग उसे पूछती है, अच्छा तुम ये बताओ तुमको मुझसे प्यार हुआ कब? अब गुहा उसे रियलिटी बताता है। वो उसे बताता है कि तुम्हें लग रहा होगा कि हम दोनों वहाँ पर पहली बार मिले थे तुम्हारे ऑफिस में, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं तुमसे उसी समय मिला था जब तुमने मुझे पहली बार किस किया था। तो अब चेंग को तो याद नहीं था, तो वो एक्सप्लेन करता है कि एक्चुअल में तुम्हें याद होगा कुछ दिनों पहले रात में तुम किसी से बचते हुए भागी थी और उस समय तुमने मुझे पहले हग किया था और फिर उन बदमाश गुंडों से बचने के लिए मुझे किस भी किया था। तब जाकर के चेंग को याद आता है। वो शर्माने लगती है क्योंकि ये थोड़ा अजीब हो जाता है। गुहा कहता है मैं तुम्हारे सिचुएशन को समझ सकता हूँ, तुम्हें एम्बेरस होने की ज़रूरत नहीं है। फिर वो उसे कहता है कि मुझे उसी समय से तुमसे प्यार हो गया था। तो चेंग सोचती है चलो कम से कम अभी मेरे बारे में गलत तो नहीं सोचता है। चेंग उसे कहती है कि अच्छा तो तुम उस किस की वजह से मुझे प्यार करते हो? गुहा कहता है अरे नहीं यार, जब मैंने तुम्हें जाना तो मुझे तुमसे और ज़्यादा प्यार हो गया। चेंग को ट्रस्ट नहीं हो रहा था तो वो उसे भरोसा दिलाने के लिए फिर से किस कर लेता है। दोनों एक अच्छे वाले लबी डबी वाले रिलेशन में आते हैं, लेकिन ड्रामा है, इतनी जल्दी कहानी तो ख़त्म होने नहीं वाली है। तो अब भी और इसके दो तीन पार्ट आने वाले हैं। थोड़ा सा ड्रामा, थोड़ा सा एकता कपूर की सीरियल्स की तरह अप्स एंड डाउन्स तो ड्रामा में आएंगे ही। यहाँ पर दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और ये वाला पार्ट हमारा कंप्लीट होता है। जल्दी से मिलेंगे हम लोग इस ड्रामा के पार्ट फोर में।